हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल moms babycare में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि महिला को प्रेग्नेंट होने के लिए कब और कितनी बार sambandh बनाना चाहिए। तो आइए जानते हैं। उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाएं और साथ में घंटी को भी प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली प्रेगनेंसी रिलेटेड वीडियो आपको जल्द मिल सके। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को शुरू कर लेते हैं। प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए आपको कब रिलेशन बनाना चाहिए, इसका जवाब है यदि आप जल्दी प्रेग्नेंट होना चाहती हैं तो ओव्यूलेशन डेज में ही sambandh बनाएं। अगर आपको अपना ओव्यूलेशन डे पता नहीं है तो आप ओव्यूलेशन डेज पता करने के लिए डेली अपना बॉडी का टेम्परेचर नापें और जब आपको लगे कि इस दिन आपका बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा है और डेज से, तो आप समझ जाइए कि यही आपका ओव्यूलेशन टाइम चल रहा है। अगर आपके पीरियड्स ख़त्म होने के 14 से 16 दिन बाद आपका बॉडी का तापमान 1 डिग्री बढ़ रहा है तो समझ जाइए यही आपका ओव्यूलेशन टाइम है, तो आपको इन्हीं दिनों में रिलेशन बनाना चाहिए। दूसरा, अगर आपका पीरियड साइकिल 28 से लेके 30 दिन का है तो आपका ओव्यूलेशन का दिन पीरियड के शुरू होने के 14 या 16 दिन के बाद होगा, तो आपको पीरियड शुरू होने के 14 दिन बाद से sambandh बनाना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि यही वह समय होता है जब आपका ओव्यूलेशन टाइम चल रहा होता है। ऐसे में अगर आपके पीरियड्स रेगुलर नहीं हैं तो आपको ओव्यूलेशन टाइम पता करने में काफ़ी परेशानी हो सकती है। ऐसे में आप ओव्यूलेशन किट का इस्तेमाल कर सकती हैं जो कि मार्केट में आसानी से मिल जाती है। अब बात करते हैं कि आपको प्रेगनेंसी के लिए रिलेशन कितनी बार बनाना चाहिए। आपको ओव्यूलेशन के डेज़ में हर दूसरे दिन ही रिलेशन बनाना चाहिए। ऐसा करने से आपके प्रेग्नेंट होने के चांस काफ़ी बढ़ जाते हैं। आप चाहें तो पीरियड ख़त्म होने के बाद से हर दूसरे दिन sambandh बना सकती हैं। जल्दी प्रेग्नेंट होने के लिए आपको इन बातों का भी ध्यान रखना है, जैसे sambandh बनाते टाइम किसी प्रकार का तनाव ना लें। तनाव लेने से आपकी बॉडी में स्ट्रेस हार्मोन जनरेट होता है जो कि आपकी फर्टिलिटी पे असर डालता है, इसलिए अच्छे रिलैक्स मूड में ही sambandh बनाएं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि अब आपको पता चल गया होगा कि प्रेगनेंसी कंसीव के लिए sambandh कब बनाएं और कितनी बार बनाएं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।